प्रश्न संख्या एक, आठ हजार सात सौ पैंसठ में पाँच का स्थानीय मान लिखें। तो प्रश्न पहला, आठ हजार सात सौ पैंसठ में पाँच का स्थानीय मान। तो देखिए पाँच का स्थानीय मान, पाँच कौन से स्थान पे है? पाँच है इकाई के स्थान पे, ठीक है। तो इकाई, तो इकाई मतलब होता है एक से गुना करना, तो पाँच गुना एक, यानी इसका पाँच का स्थानीय मान क्या होगा? पाँच। तो पाँच यहाँ पे इकाई के स्थान पे है, तो इकाई मतलब एक, यानी एक से गुना कर देंगे तो पाँच गुना एक बराबर पाँच। तो इसको इकाई बोलते हैं, इसको दहाई, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, ठीक है। तो पाँच का स्थानीय मान क्या होगा? पाँच। दूसरा प्रश्न, दूसरा में कह रहा है छः हजार आठ सौ पंचानवे में आठ का स्थानीय मान। तो आठ का स्थानीय मान, तो आठ यहाँ पे कौन से स्थान पे है? इकाई दहाई सैकड़ा, आठ जो है सैकड़ा के स्थान पे है, ठीक है। तो सैकड़ा मतलब होता है सौ, यानी आठ गुना सौ, सौ से गुना कर देंगे, सैकड़ा से गुना कर देंगे, क्योंकि आठ सैकड़ा के स्थान पे है, इकाई दहाई सैकड़ा, ठीक है। तो आठ, आठ का स्थानीय मान पूछ रहा है, तो आठ गुना सौ करेंगे तो कितना हो जाएगा? आठ सौ, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हैं, देखिए आठ के बाद दो अंक है तो आठ पे दो शून्य दे देंगे, ठीक है। आठ के बाद यानी जिस अंक के बाद, जिस अंक का स्थानीय मान पूछे तो उस अंक के बाद जितना अंक होगा उतना शून्य दे देंगे, तो इस तरह से भी निकलता है। तीन, पाँच हजार सात सौ पचासी में आठ का स्थानीय मान, पाँच हजार सात सौ पचासी में आठ का स्थानीय मान, तो आठ कौन से स्थान पे? इकाई दहाई, दहाई के स्थान पे है, तो दहाई मतलब दस से गुना कर देना, तो आठ गुना दस, दहाई मतलब क्या होता है? दस, तो दस से गुना कर देंगे तो आठ गुना दस कितना हुआ? अस्सी। तो पाँच हजार सात सौ पचासी में आठ का स्थानीय मान हो जाएगा अस्सी। चार, प्रश्न चार, दो हजार तीन सौ संतावन में दो का स्थानीय मान, तो दो हजार तीन सौ संतावन में दो का स्थानीय मान पूछ रहा है।
तो दो कौन से स्थान पे है? इकाई दहाई सैकड़ा हजार, हजार के स्थान पे है, ठीक है। तो दो को हजार से गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा? दो हजार, यानी दो का स्थानीय मान क्या हो गया? दो हजार तीन सौ संतावन में दो हजार, ठीक है। और ऐसे भी निकाल सकते हैं, दो के बाद कितना अंक है? एक दो तीन, तो तीन शून्य दे देंगे दो पे, तो इस तरह से भी स्थानीय मान निकलता है। प्रश्न पाँच, तीन हजार छः सौ सतहत्तर में घेरे गए अंक का स्थानीय मान लिखें। प्रश्न छः, आठ हजार नौ सौ सतासी में घेरे गए अंक का स्थानीय मान लिखें। तो प्रश्न पाँच, तो पाँच में है तीन हजार छः सौ सतहत्तर, ये दिया हुआ है संख्या, तो सात घेरा हुआ है, देखिए सात जो है इस तरह से, तो घेरे गए अंक का स्थानीय मान पूछ रहा है, तो यानी इसका पूछ रहा है, ठीक है। घेरा हुआ यहाँ पे सात है, तो ये जो घेरा हुआ अंक है वो कौन से स्थान पे? इकाई दहाई, दहाई के स्थान पे है, तो दस से गुना कर देंगे यानी सत्तर, तो घेरे गए अंक का स्थानीय मान हो जाएगा सत्तर। प्रश्न छः, छः में है आठ नौ आठ सात, तो आठ हजार नौ सौ सतासी में घेरे गए अंक का स्थानीय मान लिखें। तो घेरा हुआ अंक कौन है? ये है देखिए आठ, इसको घेर देंगे पहले, तो इसका स्थानीय मान ये कौन से स्थान पे है? इकाई दहाई सैकड़ा हजार, हजार के स्थान पे है, यानी आठ गुना हजार बराबर कितना हो जाएगा? आठ हजार। तो घेरा हुआ अंक जो है उसका स्थानीय मान हो जाएगा आठ हजार। ऐसे भी देखिए घेरा हुआ अंक के बाद तीन अंक है, एक दो तीन, तो आठ पे तीन शून्य दे देंगे तो ये हो जाएगा आठ हजार। प्रश्न सात, निम्नांकित संख्यांकों में घेरे गए अंक का स्थानीय मान ज्ञात करें। तो प्रश्न सात का चार तीन सात छः, तो घेरा हुआ अंक कौन है?
तीन है। तो जो यहाँ पे जो संख्या दिया हुआ है, कह रहा है घेरे गए अंक का स्थानीय मान, तो तीन का स्थानीय मान, तो तीन कौन से स्थान पे है, इकाई दहाई सैकड़ा, घेरा हुआ अंक तीन है तो ये कौन से स्थान पे है, इकाई दहाई सैकड़ा, यानी सैकड़ा मतलब होता है सौ, तो सौ से गुना कर देंगे, यानी इसका स्थानीय मान क्या हो गया, तीन सौ। ख चार तीन तीन दो, तो घेरा हुआ अंक का स्थानीय मान पूछ रहा है, तो ये कौन से स्थान पे, इकाई दहाई, या दहाई मतलब दस से गुना करना, दहाई मतलब दस होता है तो दस से गुना कर देंगे, यानी तीस हो जाएगा इसका स्थानीय मान। ग छः हजार नौ सौ पचास है, तो यहाँ पे घेरा हुआ घेरा हुआ अंक जो है नौ है, तो इसका स्थानीय मान कौन से स्थान पे है, नौ, यानी जो घेरा हुआ है इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा मतलब सौ से गुना कर देना, यानी सौ से गुना कर देंगे, सैकड़ा मतलब सौ, तो नौ को सौ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ सौ, यानी घे नौ का स्थानीय मान हो जाएगा नौ सौ। घ घ में है एक शून्य शून्य दो, यानी एक हजार दो, तो यहाँ पे जो घेरा हुआ अंक है वो शून्य है, ठीक है। तो देखिए शून्य का स्थानीय मान तो शून्य होगा कहीं पे भी रहे, क्योंकि शून्य से कुछ भी गुना करेंगे तो शून्य ही आएगा। देखिए जैसे ये जो घेरा हुआ है कौन से स्थान पे, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा मतलब सौ, यानी शून्य को सौ से गुना करेंगे तो शून्य को किसी भी संख्या से गुना करें, चाहे वो कितना बड़ा भी संख्या हो, शून्य से गुना होकर शून्य ही आएगा, ठीक है। तो शून्य का जब भी शून्य का स्थानीय मान पूछे तो हमेशा शून्य ही लिखेंगे, ठीक है। ये नहीं देखेंगे कि कौन से स्थान पे है, क्योंकि को, कोई भी स्थान पे रहे गुना होकर के शून्य ही आएगा, ठीक है। तो इसको लिखना या ना लिखना कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ये बस हम आपको समझाने के लिए लिखे हैं, तो इसको आप लिख भी सकते हैं या नहीं भी, क्योंकि बस शून्य लिख देंगे तो इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। शून्य का स्थानीय मान शून्य ही होता है।
अड़ा तीन दो पाँच सात, तीन हजार दो सौ संतावन में घेरा हुआ अंक जो है वो दो है, तो दो का स्थानीय मान, तो दो कौन से स्थान पे है? इकाई दहाई सैकड़ा, तो सैकड़ा मतलब सौ, यानी दो को सौ से गुना करेंगे तो हो जाएगा दो सौ, तो दो का स्थानीय मान दो सौ। च, च में है दो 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 दो, तो यहाँ पे जो घेरा हुआ अंक है वो ये है, तो इसका स्थानीय मान, तो ये कौन से स्थान पे? इकाई दहाई सैकड़ा, यानी दो गुना सैकड़ा मतलब सौ, सौ से गुना करेंगे तो दो गुना सौ दो सौ। छः, छः में है एक नौ आठ नौ, तो इसमें जो घेरा हुआ अंक है वह है नौ। एक हज़ार नौ सौ नवासी में जो घेरा हुआ अंक कौन है? नौ है, तो ये कौन से स्थान पे? इकाई दहाई सैकड़ा, यानी नौ गुना सैकड़ा मतलब सौ, सौ से गुना करेंगे तो कितना आएगा? नौ सौ। इसका उत्तर हो गया नौ सौ। ज पाँच सात नौ नौ, तो यहाँ पे जो घेरा हुआ अंक है वह नौ है, तो ये कौन से स्थान पे है? इकाई दहाई, दहाई के स्थान पे है तो दस से गुना कर देंगे, दहाई मतलब दस, तो दस से गुना करेंगे तो नब्बे। झ एक शून्य शून्य शून्य, तो यहाँ पे जो घेरा हुआ अंक है वो है शून्य, ठीक है, तो शून्य का स्थानीय मान बस शून्य लिख देंगे, शून्य का स्थानीय मान शून्य, क्योंकि किसी भी स्थान पे रहे गुना करेंगे सौ से या दस से या एक हज़ार से, कुछ भी से शून्य को गुना करेंगे तो शून्य ही आएगा कोई भी संख्या से गुना करने पे, तो इसलिए शून्य का स्थानीय मान हमेशा शून्य ही होगा।